करें चलिए कल अपने देखा था कैलकुलेशन में कैसे प्रोपोगेट होती हैं अगर किया तो किस तरह से अधर प्रोपोगेट होती हैं फिर उसके बाद में हम देख रहे हैं कि हमारा अगर यह स्कुरू गेज हैं तो उसमें कैसे कर दूसरा है यह होगा दोसरा है नेगेटिफ की ज Beim कर दिछा रहा है तो फांदर हम अनृ था कि कोई बीm observe पर प्लस हो जाएगा तो जो एक्चल डीदिंग यहां पर बन जाएगा वो जाएगा observed reading minus access reading चाहे वो positive zero error हो चाहे negative zero error हो now the question comes vernier caliper तो vernier caliper के लिए अपर देखते हैं यह दिख रहा है ना आपको जो PDF में ने display किया हूँ तो चलिए तो vernier caliper में अगर देखे vernier caliper को देखते हैं तो इसमें देख रहे हैं कि यहाँ पर एक main scale होता है अच्छा वर्णियर पर देखा ही क्या आपने बोलो नहीं देखा है रूको अच्छे बात यह है कि मैं अपने screen display कर सकता हूँ अच्छा आप अच्छा आप एक अच्छा आप अच्छा आप अच्छा आप सबसे बहुचा आप सबसे बहुचा यह पूच्छा आप यह दिख रहा ना video यह यूट्यूब अला यह देखो यहां पर यह जो दिख रहा है करसर मूँव करता हो दिख रहा है प्रों को करसर करकूल है तो यह देखो यहां पर यह जो है इसको जो कहा जाता है यह है यह तो इस पर क्या है पर अंगोटा रखते हैं और दीरे अंगोटे को यहां से रोल करते हैं तो इसको जब रोल करेंगे तो इससे जुड़ा हुआ पार्ट है यह वाला इसका जॉब मूव हो एक प्रफिट और इसके साथ मुवेबल होता है अब मुवेबल होगा तो अब हम रीडिंग लेंगे तो इसके देखना भी अभी करेगा है इसको इसमें कर दिया है इसको यहां फिट कर दिया और अब देखो यहां पर इसमें हमने यहां पर कुछ object पिट कर देना है तो आप reading जो ली जाएगी वो यहां पर ली जाएगी इस section पर ली जाएगी ठीक है और अब reading पर आते हैं कि reading ली कैसे है तो देखो आप diagram समझ में आया है क्या हुआ यह वाला जो है वो non-movable है इतना यह वाला पार्ट यह पार्ट is fixed and this part is moving यह पार्ट जो होटा है वो moving होता है moving part अब देखो कि यहाँ पर अलग scale बना हुआ है और इस पर उपर वाले पर अलग scale बना हुआ है तो इसे कहा जाता है main scale जो moving नहीं है जो stationary है fixed है उसे कहा जाता है main scale और जो moving है इसे कहा जाता है worthier scale यहाँ देखेंगे आप अगर तो इसमें दो रों पर अलग-अलग marking हो रखी है देखो यहाँ पर 12345 इस तरह से उपर कुछ अलग marking हो रखी है यह दर और उस तरीके से यहाँ पर नीचे वाले scale पर भी कुछ marking आपको दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे उपर वाले scale से भी reading लेंगे और नीचे अब्जेट को फिट कर दिया तो मैं देखता हूँ main scale में रीडिंग कितनी आ गई तो वह देखो 12345678910 तो यानि आप देख सकते हो main scale में 10 division इसने cross कर दिया है तो main scale की जो reading लिखी जाएगी main scale की जो reading लिखी जाएगी वह होगी 10 division और एक division है एक mm का तो इसकी main scale reading हो जाएगा 10 mm ठीक है main scale की reading हो जाएगा 10 mm अब बात करते हैं वर्नियर scale की reading कैसे ली जाए तो हम क्या करेंगे इसके ये देखेंगे ये जो नीचे वाले जो marking हो रही है और हमारा काम क्या है हमारा काम ये है कि ये वाला देखना कि वर्नियर स्केल की मार्किंग ये जो नीचे वाली मार्किंग हो रही है और उपर वाली मार्किंग हो रही है वो कौन सी वाली माच हो रही है ये देखने के लिए तो मुझे कौन सी माच होती भी दिख रही है ये मुझे माच होती भी दिखा गया दिखा गया थोड़ा साल लेट साइड में शिप्टेड तो अभी मुझे क्या हो दिख रहा है कि ये वाला मैच कर रहा है तो कितना हो गया 1,2,3,4,5 and 6 तो 6th division वर्नियर स्केल रीडिंग अगर लिखें वर्नियर स्केल रीडिंग ये आ चुकी है 6th division और यहाँ पर जो final रीडिंग लिया जाएगा यानि कि observed reading ये लिया जाएगा में स्केल रीडिंग प्लस वर्नियर स्केल रीडिंग लिखा गया तो में स्केल का तो बन चुका है 10 mm अब वर्नियर स्केल के मुझे पता है 6 division है अब मुझे मालूम नहीं है कि एक division का क्या करेंगे तो मैं उतायता हूँ अभी वह हो जाता है 6 into least count 6 into least count का जाता है अब यहाँ पर least count calculate करना और screw gauge का least count calculate करना थोड़ा सा different हो जाता है और वो देखते हैं कैसे करा जाए ठीक है वो देखते हैं कैसा किया जाए तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ कि least count जो लिखा जाता है वो लिखा जाता है 1 main scale division MSD minus 1 VSD और इसके लिए आपको information दे रखी है कि 10 vernier scale division is equals to 9 main scale division सवाल में ही दे दिया जाए आपको सवाल में ही दिया गया है कि 9 main scale division is equals to 10 vernier scale division और अगर ऐसा information दे दिया गया तो मैं देख सकता हूँ vernier scale division कितना आ गया 1 VSD is equals to 9 by 10 MSD main scale division तो कितना था एक division की value 1 mm थी तो यह आ गया 9 by 10 mm इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है न तो least count की जो value बनी वो आया 1 और main scale division बनता है 1 mm minus 1 vernier scale division और वो कितना आ गया 9 by 10 mm तो this is coming out to be 1 by 10 mm तो least count की जो value बनी हुए है वो आ चुकी है 1 by 10 mm यहानिकि 0.1 mm तो finally जब हमें reading लेना था तो हम क्या लिखेंगे देखना 10 mm तो main scale और 6 into least count और least count बताओ कितना बना 0.1 तो यहां से बन जाएगा 10.6 mm बन जाएगा इस तरीके से हम इसकी reading ले पाएंगे मैंने ऐसा आपको अभी तक नहीं बनाया कि reading क्यों ऐसा ले रहे हैं अभी तो बस यह बता रहा हूं कि ऐसे ली जाती है अब ऐसे क्यों ली जाती है थोड़ा पहले समझ लेते हैं यह फिर उसके बाद में थोड़ा सा आगी बढ़ेंगे तब बता रहा हूं तो देखें यह देखें यहां पर अगर रिडिंग लेना है तो यह देखो 1,2,3,4,5,6,10 फिर यह 20,21,22,23,24 यानि कि main scale की reading कितना आग ठीक है अब वर्नियर स्केल पर आते हैं तो वर्नियर स्केल के लिए दिखते हैं तो यह आगा 1,2,3,4,5,6 और यह 7 वाला मैच होता हुआ दिख रहा है तो वर्नियर स्केल की reading कितना आ गया 7 divisions आ चुपा है तो अगर मुझे अब thickness of the object लिखना है तो मैं लिखूंगा 24 mm प्लस कितना हो जाएगा 7 into least count तो यह आगया 24 mm और 7 और least count अभी हमने calculate किया था कितना आ गया था 0.1 mm तो यह आगया 24.7 mm तो finally जो answer बना हुआ है 24 और यह 0.7 mm बन जोगा ठीके ना कोई डाउट एगया ओके ना अब हम देखते हैं कि यह मतलब समझे ना सब कुछ कोई ड़के तो नहीं है अब मैं बात करता हूँ कि हाँ तो अब मैं बात करता हूँ कि यह least count हमने ऐसा ही क्यों लिखा main scale division और vernia scale division ही क्यों लिखा तो चलिए एकदम basic से देखते हैं कि मैं देखता हूँ यहाँ पर इसकी अगर देखा जाए main scale की कितनी reading आ रही है बोलो 13mm और इस दबबे की जो यह length है क्या यह 13mm है या उससे थोड़ा सा जादा है थोड़ा सा जादा है तो मैं मालनेता हूँ कि length अगर लिखा जाए तो यह लिखा जा सकता है 13mm भूप हैंगि मैंने टोड़ा सा जादा तो थोड़े से जादा को मैंते एकस ले देगती हैं वो जो यहां सेすごप एकस के थे ठोब गरी iç informal चोटे लुब快 टेखें हैं देखेंगे क्या हुआ कि की यहां से मैंस करता है पाया गया का तु भूल जां हम वर्लें पड़रे हैं मैं simply scale scale का काम देखूंँ तो मैं यह कह सकता हूँ यहां से यहां तक की लंबाई यहां से यहां तक की लेंग और यहां से यहां तक की लेंग क्या यह सेम बनी रहेगी या अलग अलग होगी सेम रहेगी भूल जाए हम वर्णियर है कुछ भी हो common sense की बात कर रहा हूँ मुझे देख रहा है कि यह वाले marking बराबर है तो मैं देख सकता हूँ यहां से यहां तक के marking की लंबाई और यहां से यहां तक के marking की लंबाई बराबर होगी तो अगर यह बराबर होगी तो मैं उपर वाले division देखता हूँ कितना हो गया बताओ यहां पर कितना हो गया कितने division हो चुके है 16 हो गया 13 तो यहां थे 14, 15, 16 तो मैं लिख सकता हूँ 16 mm यह तो उपर की length लिखी अब नीचे की length लिखता हूँ तो नीचे की length में देखना कौन है यह तो एक तो डब्बे की लंबाई है तीके डब्बे की लंबाई कितनी लिखा था हूँ मैंने L लिखा था प्लस साथ में कितने हैं 1, 2, 3, 3 divisions of vernier scale 3 vernier scale division देख लो कोई दिक्कत हो तो बताओ अब देखते हैं यह लिखता हूँ length की value हमने पता है 16 mm तो यह बना length की value आ गई है 13 mm प्लस X L की value जो थी 13 mm प्लस X फिर साथ में था 3 vernier scale division तो मुझे ultimately चाहिए क्या मुझे X चाहिए ताकि अपनी length निकाल पाने तो मैं इदर rearrange करता हूँ थोड़ा सा तो X की value देखो कितना बना 13 mm left and side गया तो यहाँ पर हो जाएगा 3 mm और 3 VSD left and side गया तो माइनस हो जाएगा 3 VSD तो यहाँ देखना 3 यह mm तो क्या था main scale division था ना माइनस यहाँ क्या था यह 3 vernier scale division था तो यह 3 common लिया और यहाँ आ गया बोलो MSD माइनस VSD और आप समझिएगा यहाँ पर हमारे पास जो length की reading अब बन गई वो 13 mm तो बनी गई प्लस X तो X कितना आ गया वो आ गया 3 MSD माइनस 3 VSD तो अब देखिए अब मैं बताता हूँ आपको कि इसमें कौन सा वाला reading मैच कर रहा था 3rd Vermeer Scale की reading से मैच कर रहा था तीसरा वाला मैच कर रहा था ना यहाँ पर 1,2,3 तो यहाँ से आप देख सकते हैं यह जो 3 था यह जो 3 था वो बन चुका है Vermeer Scale Reading और यह MSD माइनस VSD यह अब काम आने वाला है Least Count के तौर पर तो अब इस फंडे के मदद से हम समथ चुके हैं कि किस प्रकार से Vermeer Scale का इस्तमाल किया जाता है मतलब मैं हमेशा Vermeer Scale में reading जो लिखता हूँ वो ऐसा ही क्यों लिखता हूँ मतलब मैं ऐसा ही क्यों लिखता हूँ कि जो रीडिंग लिया जाएगा आब वो लिखता हूँ Main Scale Reading Main Scale Reading Plus Vermeer Scale Reading into least count और least count की जो value बन गई थी हमारे पास अभी हमने देखा वो आ गया था MSD माइनस VSD तो अब इसको रटने के जरूत नहीं है हमने इसको एक दाव फंडामेंटली समझ लिया है कि Vernier Scale पर जो है वो ऐसा ही क्यों लिखा जाता है कि यहाँ पर अपने पास Main Scale Reading Plus Vermeer Scale Reading into least count क्यों लिखते हैं आप समझ में आया है बलू और यह बोलना पड़ेगा ना यह सवाल करो देखो इसका यह देखो यह आपको दे रखा है Information Vermeer Scale का यह 0 पर था आप Object फसा दिया बीच में तो इसकी रीडिंग बताएए क्या हो इसकी रीडिंग बताएए क्या हो बोलो अच्छा Main Scale का कितना आ रहा है बताओ यह आपको जो Observed Reading लिखा जाएगा Observed Reading वो लिया जाएगा Main Scale में कितना आ गया 10, 11, 12, 13, 14, 15 15 आ गया तो 15 mm तो Main Scale के रीडिंग आ गया Plus Vernia Scale के लिए देखें तो कितना आ गया कौन सा मैच करतावा देख रहा है Zoom करूं क्या मैं And that is the final answer देखे 15.6 mm अगला सवार अब देखिएगा इसमें ध्यान दीजेगा यह information का use करना है Make छोएब प्रहोब गगभस 10, 11, 12, 12 людей 10, 12 आ makes भीजेट 26, 15 आ rides 20, 12 आ गान 20, 12, 15 च्रहोब आपप्रा 20, 13 00, 18 21, 16 अबनो चलिए देख, 13.6 चलिए, first of all, मैं यहाँ पर least count कर लेता हूँ तो वो क्या लिखा जाएगा, 1 MSD-1 VSD तो MSD कितना बना हुआ है, वो है 20 vernier scale is equal to 19 कितना बना हुआ है, तो मैं बोल देता हूँ कि 20 VSD is equal to 19 MSD तो यहाँ से VSD बना है, 19 upon 20 MSD और main scale division देखो, कितने का है, वो 1 mm का है तो यहाँ से यह बन चुका है, this is 1 mm माइनस, 1 over VSD is equal to 19 by 20 और VSD कितना है, वो है mm मतब समझ में आया ना क्याल का है तो यह आजाएगा 1 by 20, 1 by 20 mm देख रहा है और इसको अगर लिखें तो यह देख रहा है, मुझे 0.05 mm आ गया तो अब इसकी रिडिम की बात कर लेते हैं, तो देखो, mean scale में तो आ गया 13 डिविजन, तो main scale के तो आ गया है 13 mm प्लस, vernier scale की बात करता हूँ, तो यह यहाँ पर देखो, dotted line सी बना रखी, तो इसी को लेने विए, तो वो कितना आ रहा है, यहाँ पर, 10 दिख रहा है, 11, 12 दिख रहा है तो 12 into 0.05, तो यह 13.6 आ गया, 13.6 mm आ गया तो final answer is 13.6 mm, ठीक है, अब significant figure आपने अगर पढ़ा हो, तो 13.60 लिखना पड़ेगा, क्योंकि हम decimal के second place तक sure है ठीक है न, तो 13.6 mm, G60 mm हो जाएगा, ठीक है, तो I don't think there is any doubt, अगर हो तो जल्दी बोलो चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब वही वाली बात आगे, 0 error वाली, इसमें भी दो type के error होंगे, 0, positive 0 error, negative 0 error positive 0 error में, reading जादा होके दिख जाती है, या कम होके दिख जाती है, 0 की जगे, जादा हो जाती है, तो final में से minus करेंगे, या कम करेंगे, add करेंगे minus करना पड़ेगा, क्योंकि जादा करके दिखा रहा है, तो वह minus करना पड़ेगा, अब दूसरी बात, कि अगर मैं negative 0 error में बात करता हूँ, तो वह 0 की जगे, जादा करके दिखाएगा, या कम करके दिखाएगा, तो final reading में हमें क्या करना पड़ेगा, observe reading प्लस something कम करना पड़ेगा, तो अब देखिए, यहाँ पर मैं देखता हूँ, इसको ध्यान से देखो, तो अगर कोई object नहीं फसा होता, अगर कोई object नहीं फसा होता, तो यह जो main scale का 0, और यह vernier scale का 0, जो कि यह jawline से दिखता है, वो बिल्कुल सेम जगे पर होते हैं, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें, तो jawline वाला जो 0 है, वो कहा है, थोड़ा सा right में shifted है, दिख रहा है क्या? जूम करूं कि हमें एक उन्टो को बड़ा करके दिखाता हूं, देखो, दिखा क्या? कि main scale का 0 left में है, और यह जो jaw वाली line है, वो right में है, और अगर सब कुछ सही रहता, तो वो दोनों line match होनी चाहिए थे, आप उपर वाले में देख लिए, यह देखो, दिखा ना? कि अगर सब कुछ सही रहता, तो यह line perfectly match करती, लेकिन इसमें हम देखें, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, कि main scale का तो left में है, और vernier scale right में shifted है, इसका मतलब जहाँ पर हमने object नहीं रखा था, reading 0 आनी चाहिए थी, उसकी जगे, vernier scale ने कुछ reading दिखा दी, और vernier scale की reading लिया जाता है, मैं देखता हूँ कौन सा वाला match कर रहा है, तो मैं match कौन सा कर रहा है, 1, 2, 3, 3rd वाला match कर रहा है, तो इसका मतलब यह जो 0 error यहाँ पर लिखा जाएगा, वो बन जाएगा 3 और vernier scale divisions, 3 vernier scale divisions, तो यहाँ पर अपने पास, यह जो है, 3 divisions बन चुके ह यह 3 into least count, तो यह आचुका है 3, और least count के value 0.1 और यह आचुका है 0.3 mm, यानि कि final reading, जो observe reading होगी, उसमें हमें minus करना पड़ेगा, किसको 0.3 को minus करना पड़ेगा, तो reading ले भी ले थे, तो देखो, 10, 11, 12, 13, 13 तो main scale हो गया, vernier का बताओ कितना आ रहा है, वर्नियर की reading कौन से यह आ रहे है, 8 आ रहे है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 आ रहे है, तो 8 into least count, और least count है 0.1, तो यह आ गया 13.8, तो यह कह final reading होई है, हमारी, minus करना पड़े का point, तो आप देखने हो, 13.5 would be the final answer, 13.5 is the final answer, अब इसमें आप बताइए, कितनी access reading दिखा रहा है है, 0.6 mm की access reading दिखा रहा है, यह 1, 2, 3, 4, 5, और यह 6th vernier scale की reading आ चुकी है, तो vernier scale की reading है 6, और इसका least count है 0.1, तो यह आ चुका है 0.6 mm, तो आप देख सकते हैं, अब ध्यान चे सुनना, कि यहाँ पर access reading कैसे पता लगी, कि भाई यह positive 0 error है, negative 0 error, कि भाई साब यहाँ पर जब कोई object नहीं था, उसके बावजूद भी vernier scale right में shifted है, आप देख सकते हो ना, कि यह डोनों 0 match करने चाहिए थे, match नहीं कर रहे हैं, अभी यहाँ पर यह right में shifted है, तो इसी लिए इसे positive 0 error कहा गया, अब इसकी reading लेकि बताओ कि इतना रहा है, main scale में कितना बना बताओ, 14 बना है, तो main scale का तो आगया 14, आप देख सकते हैं 10, 11, 12, 13, 14, तो 14 division तो उसके आगया, तो 14 mm में ने लिख दिया, vernier के बताओ कितना, 6 बना हुआ, तो 6 into 0.1, लेकिन यह observed है, final में क्या करना पड़ेगा, minus करना पड़ेगा 0 error, यानि कि 0.6, तो यह आगया 14.0 mm, ठीक है ना, और अब, यहाँ पर देखे, इस सवाल को पहले पढ़िएगा, सवाल को पढ़ लिए, फिर आते हैं इस डाइग्राम पर, यहाँ पर यह कह रहा है, main scale की reading minus 1 है, minus 1 कौन सी reading होने लगता है, मतलब, scale तो अपना length दिखाता है, यह minus 1 कौन सी reading होने लगता है, दुबारा बोलो, थोड़ी सी left में हैं, in fact, जब कभी भी हम देखो, यहाँ पर मैं आपको वापस याद दिलाता हूँ, जब कभी भी हम reading लेते हैं, तो हम क्या करते हैं, कि कहाँ पर main scale का यह खतम हुआ है, फिर उसके बाद में थोड़ा सा gap के लिए, हम वर्नियर स्केल के पास में आते हैं, तो main scale कि यह जो पहले वाली reading हम लेते हैं, फिर उसके बाद में वर्नियर स्केल का कौन सा वाला match कर रहा है, वो देख रहे होते हैं, तो यहाँ पर 14 बन चुका था, प्लस 6 इंटू 0.1 बन गया था, अब यहाँ देखो, कि जब मुझे इस situation में मुझे देखना है, कि इसकी reading क्या है, तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा देखना, कि यहाँ पर अगर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 5 राइट में था, तो यहाँ पर आपको imagine करना पड़ेगा, 0 के left में minus 1 रहा होगा, left में minus 2 रहा होगा, ऐसा समझे गया, imagine कर रहे हैं नहीं, और ऐसा क्यों imagine कर रहे हैं, क्योंकि मुझे इस vernier की reading ले दी है, तो आप देखते हो, कि हमेशा vernier की reading देखने के लिए, मैं क्या करता हूँ, just vernier scale से, left hand side में कौन सा वाला main scale का division था, तो यहाँ पर कौन सा आ गया बताओ, left hand side में just, minus 1, समझे लो मेरी बाद को, तो यहाँ से main scale की जो reading आई है, वो है minus 1 mm, और vernier scale division की reading देखो, कितनी आ गया, 1, 2, 3, 4, 5, और 6, into least count, तो यह आ गया है, minus of 0.4 mm, तो यह जो एरर बना है, कौन सा एरर बना, positive 0 error या negative 0 error, negative 0 error, यहाँ पर की हमें, 0 की जगे कुछ minus value दिखा रहा है, तो यह negative 0 error बन गया, अब ही, final reading में देखूंगा, तो क्या करूंगा, add या subtract, add खरूंगा, तो देखना, यहाँ पर reading ले रहे थे हैं, तो कितना आ गया, main scale का बताओ, 11 mm, plus vernier scale का बताओ, यह आ गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आता हुआ रहे हैं, 8 into 0.1, तो यह 11.8 तो observed reading है, actual में के लिए minus करना पड़ेगा, 0 error, और 0 error है कितना, वो है, minus 0.4, तो यह 11, sorry, 12.2 आ चुका है, 12.2 mm, that is the final answer, 12.2 mm बन चुका है, समझे, तो हमने इस तरीके से, 0 error भी देख लिया, हमने positive 0 error भी देख लिया, और negative 0 error भी देख लिया, अब हमारे पास में कई सारे सवाल बनेंगे, मैं इस PDF को अपलोड कर रहा हूं, just after the class, आप इस सवालों को एक बार करिये, and you will get the idea कि कैसे उन्हें solve किया जाएगा, अब कई सारे experiment बनेंगे, कई सारे experiment बनेंगे, जैसे pendulum की मदद से, gravitation g की calculation की जाएगी, तो मुझे पता है, time period is equal to 2 pi root over lyg, तो g को इस तरह से लिखा, फिर ln ले लिया, तो मेरे पास क्या बना, ln of g is equal to ln of 4 pi square, plus ln of l plus ln minus ln of t square, अब वही कर देते हैं, differentiate किया, तो dg by g, यह तो कितना आगया, 0, यह कितना आगया, dl by l, और यह कितना आगया, minus 2 times dt by t, यह तो maths हुई, error में क्या हो जाती है, चीजें जुड जाती है, तो यह plus हो जाएगा, तो मुझे अगर, तो यहाँ पर यह सभी information, सवाल में दे रखी है, use करेंगे, और बन जाएगा, तो यह जो experiment के सवाल होंगे, उसको लेकर डरना नहीं है, कभी young's modulus की मदद से सवाल दे दिया जाएगा, है ना, जैसे यह बना हुआ है, कि बोला गया है, कि यहाँ पर इसको serilis method कहा जाता है, young's modulus वाला जो experiment है, serilis method कहा जाता है, यहाँ पर मैं बोलता हूँ, यह क्या है, stress है, is equals to young's modulus times, change in length upon initial length, यानि कि strain, stress is equals to young's modulus into strain, ठीक है, अभी अपने को निकालना है, इसकी निकालना है, कि extra elongation वगेरा कितना है, यहाँ पर दिया है, extra extension delta x of the wire, 1 meter is suspended on top of roof at one end, with extra load delta w, if cross section area of the wire is itna, calculate young's modulus of the material of the wire, तो मैं क्या बोलता हूँ, stress बराबर, stress बराबर, young's modulus into strain होता है, तो यहाँ से लिए सकता हूँ, कि stress, is equals to young's modulus into strain, ठीक है, तो stress के लिए लिखाय सकता है, वो होगा, force upon area is equals to young's modulus, यहाँ पर delta x upon initial length n, initial length इसके 1 meter दे दी गई है, force के बारे में, यहाँ पर यह graph दे दिया गया है, कहाँ है delta w होगा, तो यह अपना जो young's modulus बनेगा, यह graph कितना बना हुआ है, delta l अपने लिया हुआ है, y axis पर, और delta w अपने लिया हुआ है, x axis पर, तो देखो, यह अपने लिया हुआ है, x axis पर, और यह जो लिया हुआ है, यह y axis पर लिया हुआ है, तो slope समझ में आया, क्या समझ में आया, यहां पर क्या होगा बोलो बोलो यह slope जो है वही slope इस equation का, इस straight line का बनेगा और slope की value हम यहां से 2 points से निकाल सकते हैं और वो होना चीए L0 upon AY तो यहां से अपने पास young's modulus की value बन जाएगी बोलो अब ही ऐसे कई सारे सवाल आपको मिलेंगे जिसमें सिललेज मेतोड का यूज किया जाएगा उसमें young's modulus की calculation आपको करवाई जाएगा तो डरना नहीं है, सीधा सवाल पर आओ इस apparatus को देखके डरना मत है ना, छोड़ दो इसको सिधा सवाल पर आओ, अपने आप तुमारे बनेगे ज्यादा टेंशन मत लेना, अपने आपके समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाहरा हूँ, सीधे सवाल करोगे डरोगे नहीं, अपने आप हो जाएगे और यह आपका काम है, PDF में आपको अपलोड कर दूगा आप कर लेगे, मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ी टेंशन वाली बात नहीं है और मैं आपको एक सवाल पर दिखान दिलाना चाहता हूँ यह ला, ITJ कुशन नंबर 29 इस सवाल भो करी आपको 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 दिलाना बात नहीं, आपको आपको दिलाना चाहता हूँ क्वेशन नमबर 29 अपरी प्रवशन लिए मैं Shama कि अधुष मैंका रवा झाल झाल पहले हमें दिया गया है दो टाइप के वर्नियर कैलिपर दिये गए है वो है C1 और C2 C1 के बारे में बताया गया है C1 के लिए मैं इधर लिखता हूँ और C2 के लिए मैं इधर लिखता हूँ C1 के बारे में हमें दिया गया है 10 divisions of that correspond to 9 main scale division यानि कि 10 VSD is equals to 9 MSD ऐसा सवाल हमें दे दिया गया है ठीक है C2 के बारे में क्या दिया कि 10 equal divisions of main scale आंसर इसका 29 का 29 का B है बिल्कुत से बिल्कुत तो हो गया क्या नहीं बताना क्या बता देता हूँ बारे में बताता हूँ C2 के बारे में दिया है कि C2 has 10 equal divisions that equals to 11 main scale division यानि कि 10 VSD is equals to 11 MSD हमें आदत किस बात किये कि vernier scale division जादा हो main scale divisions है यहाँ पर हमने क्या बोल दिया vernier scale तो 10 हैं और main scale 11 हैं तो budget scale division बड़ा हो गया तो यहाँ पर एक अलग तरीके से reading ली जाएगी तो पहले में एक convention हो जो आसान है वो करतेता हूँ इसकी C1 में देख लेते हैं तो कितना आ गया है यह 2 एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, और आठ तो 2.8 mm यही बना हुआ है ना, 2.8 cm सेंटीमेटर था ना, यह 0.2 cm, 2.1 cm, 2.2 cm तो यह 2.8 cm तो यहाँ बने गया, main scale की reading और मैं vernier scale की बात करता हूँ तो यह कहाँ match करता हुआ, देख रहा है, यह देख रहा है, मुझे match करता हुआ तो 5, 6 और 7, तो 7 into least count है ने की 0.1 तो यह कितना आ गया, 2.2 cm, यह mm है ना, यह mm है यह काम करते हैं, इसको भी mm में कर लेते हैं, टेंशन ही गतम होगा cm में देखता हूँ, कि 1 cm में 10 mm होते हैं तो यह हो जाएगा, 28 mm हो जाएगा, plus 0.7, तो यह आ जाएगा, 28.7 mm और cm में लिखे हैं, तो 2.87 cm बन जाएगा तो इसका मतलब C1 की reading तो अपनी आ गई, ना, C2 के लिए हम क्या करेंगे जिस logic के मदद से, हमने vernier scale को समझाता, वो हम देख लेते हैं जिस logic के मदद से, हमने vernier scale को समझाता, वो हम देख लेते हैं तो देखना, मुझे क्या चाहिए, मुझे यह कहीं यहाँ पर 0 रहा होगा तो 0 से यहाँ तक की जो gap है, 0 से यहाँ तक का जो gap है, वो L होगा और वही मुझे चाहिए 0 से यहाँ तक को जो gap होगा, वो L होगा और वही मुझे चाहिए तो सबसे पहले मैं डूनता हूँ कि match कौन सा कर रहा है तो match करता हुआ पाया गया, 5, 6, 7, यह match करता हुआ देख रहा है तो मैं लिख सकता हूँ, यहाँ से यहाँ तक की लंबाई is equals to यहाँ से यहाँ तक की लंबाई simple logic है, समझेगे मेरी बात को तो मैं देख सकता हूँ कि यहाँ पर यह जो length लिखी जाएगी नीचे वाली यह लिखी जाएगी length L, यहाँ से यहाँ तक तो L हो गया और यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ तक कितने हैं 1234567, 7 of vernier scale division तो यह मैंने total length लिख दिया है L plus 7 VHD अब ऊपर के पास आता हूँ तो ऊपर के पास देखो कितना हो गया यह कितना है यह 2 है ना, यह 3 होना ची यह 3 होना ची यहाँ पर भी 3 होना ची तो अब देखो यह कितना हो गया यह 3 division हो, 3 cm यहाँ फिर 3.1 cm, 3.2 cm, 3.3 cm, 3.4 cm, 3.5 cm, 3.6 cm और mm में कितना हो जाएगा 36 mm हो जाएगा सब कुछ mm में कर लेते हैं अभी तो तो अभी L plus 7 VHD अब VHD कैसे निकालें तो मेरे पास है 10 VSD is equals to 11 MSD कितना था 1 mm तो इसका मतलब VSD is 11 upon 10 mm यानि कि 1.1 mm तो यह आ चुका है 7 into VSD यानि कि 1.1 mm is equals to 36 mm तो L is equals to 36 minus 7.7 तो यह कितना है यह साथ गया तो यह 3.9 और उसमेरे से भी साथ गया तो 3.8 2.83 दिखा है ना 2.83 cm तो इस थरीके से हमारे पास option अगर देखेंगे तो B बनेगा तो देखिए यह वाला जो C1 था यह बिल्कुल वही है जो हमने पड़ा था इसे कहा था conventional method और यह है unconventional जिसमें की vernier scale division बड़ा है और main scale division छोटा है तो sir आपने यह जो तरीका अपनाया वो मतलब ऐसे कैसे क्लिक करेगा तो बच्चा यह वाला तरीका है ना यह इसकी fundamental है vernier caliper का fundamental है कि इससे बाहर कहीं नहीं जाएगा आप देख सकते हो ना यहार length बरापर length करा था हमने अब इससे basic इससे fundamental चीज और क्या बता सकता हूँ तो चाहे आपका conventional हो चाहे आपका unconventional हो length बरापर length करने के तरीके से आप हमेशा हमेशा solve कर सकते हैं और यह वाला जो तरीका है यह सिर्फ और सिर्फ तभी काम करेगा जब conventional हमारा vernier caliper होगा यानि कि 10 VSD यानि कि VSD हमारा VSD के value छोटी होगी as compared to MSD समझ रहें कि मैं क्या कहना चाहता हूँ तो इस तरीके से हम निकाल पाएंगे इसके readings vernier caliper के तो इसी के साथ में हमने देखो हमने calculation देख लिया यानि कि addition, subtraction, multiplication, division में किस तरह से error propagate होती है फिर उसके बाद में हमने vernier caliper and screw gauge को अच्छे समझ लिया है बाद में कुछ experiments होंगे उनके सवाल जब तक आप खुद से नहीं करेंगे आपको नहीं समझ में आएगा और वो सवाल करने के लिए ये PDF में आपको upload कर दूँगा तब आप उसको देख लिएगा अब मैं आता हूँ significant figure पर हाँ ये black screen देख रहा है वोलो तो significant figure पर आते हैं पहली चीज़ अल नौन जीरो नंबर जो हमारे होंगे डिजिट्स होंगे अल नौन जीरो डिजिट्स किसी नंबर की अल नौन जीरो डिजिट्स आर significant ठीक है दूसरी बात अपने पास अल ट्राप्ड जीरो जीडूस all trapped zeros are significant all non zero जैसे मैंने कर दिया 1234 यह कोई नमबर है 1234 तो इसमें 4 significant digits पाई जाने वाली है 1234 अगर all trapped zeros की बात कराऊं जैसे हमारे पास हो गया 10101 तो इसमें कितनी significant figure से बताईए 5 significant 5 significant है कि हमारे पास non zero हो तो कितने बने है 111 यानि कि 3 तो यह बन गए और trapped मतलब हो गया कि इसके आसपास में number हो non zero number हो तो यह हमारे पास क्या बन जाएगा 0 और 0 भी significant बन जाएगा अब मैं बात करता हूं अब मैं बात करता हूं all leading zeros are not significant for example मैं लिखता हूं 0,1,1 इस तरह से कुछ लिख दिया तो इसके कितने significant होंगे तीन होंगे देखो one और one तो है ही यह बीच में फसावा zero भी है लेकिन यह वाला जो zero है वो नहीं है all leading zeros are not significant तीक है और इसमें all leading में अगर मैं चाहूं तो इसमें चाहे decimal हो decimal हो या ना हो for example मैं लिखता हूँ 0.0532 तो इसमें कितने significant हो गए बता तीन हो जाएंगे तीन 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 जी बिल्कुल यह हो जाएंगे तीन हो जाने वाले तो अपने पास यह जो बना हुआ है कौन है यह 0.0532 है और यह जो leading बन गए ना इसके बीच में इसके इदर साइड में कोई नंबर नहीं है तो यह lead कर रहे है नंबर को तो यह जो बन जाएगा यह क्या हो जाएगा कि अपने पास मैंने मान लिया 5010 तो अगर डेसिमल नहीं है तो यह बन जाएगा trailing zeros are not significant यानि कि यहाँ पर कितने significant पाये जाएगे तीन significant digits पाये जाएगे तीन significant digits पाये जाएगे अगर मैंने कर दिया if decimal is present तो अपने पास में यह जो trailing zeros बन जाएगे वो हो जाएगे significant तो trailing zero are significant तो इसके लिए मैं देखता हूँ मैंने गर दिया let's say 5.010 5.010 तो यहाँ पर अगर मैं लिखता हूँ कि 5.010 में अपने पास 5 and 1 तो अपने क्या बन जाए significant बन जाएगे लेकिन यह zero जो बीच में फसा हुआ है वो भी क्या हो गया significant बन गया अब since यह decimal है तो इसका मतलब यह वाला भी क्या होगा significant बनेगा तो यहाँ पर चार significant figures पाई जाएगे चार significant digits हमारे को दिखने वाली हैं अगर मैं इसको लिखता हूँ 0.005020 कितने significant है चार है यह तीनों तो नहीं है और इसमें देख सकते हो पांच और दो तो है ही यह zero बीच में फसा है तो वो भी है और decimal होने की वजए से यह क्या हो गया है significant बन चुका है तो यह बन चुका है एक तो तीन चार तो चार significant अगर मैं यहाँ लिखता हूँ 5050102 और एक और zero कितने significant बनेगा यह बन गया 1,2,3,4,5,6,7 7 significant है आप देखी सकते हो ना यह जो end वाला है वो तो trailing है decimal तो यहाँ था नहीं तो इसको तो अटा दो तो यह तो significant बचा नहीं बाकि जो भी zeros हैं बीच में फसे हों तो वो क्या हो जाएगा वो significant बच जाएंगे और बाकि non zero जो भी number होते हैं वो significant होंगे तो इसका मतलब बाकि बची भी सारी चीजें क्या हो जाएगे significant हो जाएगा अगर मैं लिखता हूँ 0.005353102 कितना आगया बताओ इसमें significant कितना होगा पांच होने वाले हैं यह पहले वाले significant नहीं होंगे leading वाले significant नहीं बनते हैं तो अपने पास बन जाएंगे this is five significant ठीक है और कौन सा रूल बचा है अपना हां एक वो बचा हुआ है unit conversion वाला for example यह मैं अगर लिखता हूँ five centimeter अगर लिखा जाए और अगर मैं देखता हूँ इसको मैं mm में लिखता हूँ तो यह mm में कितना हो जाएगा 50 mm अगर मैं इसको लिखता हूँ तो पांच सेंटिमेंटर हो जाएगा 0.05 मीटर हो जाएगा इस तरह से बन जाएगा तो अभी इन सब ही जगे देख लो अभी यहां देख लो इसमें कितनी significant है और इसमें कितनी significant है 1 तो यहां तो कोई दिक्कत नहीं है बहुत ही बढ़िया है सभी में significant digits अपनी 1 बनी तो unit convergence से significant digits में कोई फरक नहीं पड़ता है जितनी है उतनी की उतनी रहेगी अब मैं एक cm में डालता हूं तो वह कितना हो जाएगा 4.01 x 100 cm मैंने कर दिया तो यहां पर अपने पास कितनी बनती भी दिख रही है यह अपने पास second में कोई फरक नहीं पड़ेगा अगर मैं लिखता हूं 4.700 मीटर लिख दिया मैंने 4.700 मीटर लिख दिया मैंने और अगर मैं इसका unit conversion करता हूं cm में डाल दिया तो कितना आ जाएगा यह 4 cm में करता है न तो यह आ जाएगा 470.0 cm ठीक है और अगर मैं इसको एक और मिली मेंटर में डाल देता हूं तो यह कितना आ जाएगा 4700 मिली मेंटर दिख जाएगा समझ रहे हो कि बाद को अब significant number देखते हैं सबके significant लेखते हैं तो इसमें significant कितने ने दिख रहे हैं बोलू है चार significant अ यह अपने पास क्या बनेगा 470.0 तो decimal के बाद वाला जो भी अपने जो trapped नहीं है ये जो end वाले बन जाएंगे ये क्या हो जाएंगे not significant बन जाएंगे और यहाँ पर भी अपने पास कितने बन जाएंगे not significant बन जाएंगे तो यहाँ पर ये significant number क्या हो रहें change होते जा रहें क्या देख रहें significant number change होते जा रहें लेकिन हमें पता हैं कि unit conversion में significant number change नहीं होता तो हम क्या करेंगे जब कर भी भी unit conversion करेंगे तो जो given number दे रखा था ये दिये दे रखा था आपको sorry इतना 4.700 meter दे रखा तो अगर मुझे unit conversion करना है तो मैं क्या करूंगा इसको अगर मुझे millimeter में convert करना है तो मैं करूंगा 4.700 बिल्कुल वैसा ही रखा into 10 power 3 millimeter कर दिया into 10 power 3 millimeter कर दिया तो ये जब significant अपने यहाँ पर number आप देखेंगे न significant number अपकर आप यहाँ देखेंगे न तो ये power वाले number significant में नहीं आते हैं अपने को यही जो चीजे हैं यही जो चीजे हैं वही significant दिखाएंगे समझे हो के मेरी बात को अच्छा एक चीज मुझे लगता है आपने विलत बोला यहाँ पर 2 significant नहीं होंगी यहाँ 4 होंगे यहाँ पर देखो यहाँ पर 2 significant यहाँ पर 4 significant गड़बर हो गया तो significant को ठीक करना है तो हम क्या करेंगे हमेशा यह scientific number लिखेंगे यह जो 10 power में लिखा जाता है scientific number में लिखा जाता है तो अगर मुझे इसे convert करना है कोई unit में convert करना है तो मैं simply करूंगा 4.700 इसको तो छेड़ा ही नहीं और meter को kilometer में डालना है तो मैं क्या कर दूंगा 10 power minus 3 kilometer डालना है आप देख सकते हो कहीं से कहीं तक कोई change नहीं आए ठीक है और अगर मुझे इसको डालना है millimeter में तो क्या कर दूंगा 4.700 जैसा था वैसा कब ऐसा ही और unit change मैंने इस तरह से scientific number में कर दिया है ओके अब बात करते हैं addition subtraction वगरा की तो पड़ लेंगे क्या अपन पेज नमबर 29 पर अपने को दे रखा है NCRT में page number 29 तो उसमें पड़ लेना है बड़े अच्छी से दे रखा है मुझे लगता है कोई ऐसा दिक्कत आएगे और अगर दिक्कत आती है तो पूछ लेना आप ओके तो अभी अपना error खताम हो जाता है measurement खताम हो जाता है अगला जो chapter होगा वो मैं सोच रहा हूं geometrical optics के लिए ठीक है that would be geometrical optics इस जोमेंट्रिकल optics में किसी topic में दिक्कत है क्या ताकि उस पर जाधा ध्यान दें किसी पढ़िए लो टॉपिक को ने है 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 तो इसको सॉल्ल करने में प्रॉब्लम हो जाएंगे ठीक है आपन देख लेंगे उसे और बोलो कि दिस्कुशन कि दिस्पर्शन ओके दिस्पर्शन पूरा जोगा ठीक है वैसे बहुत आसान अपन कर लेंगे ना 15-20 मिनिट में वी विल कंप्लीट दिस्पर्शन कोई दिस्पर्शन कोई जो नहीं है आपन कर लेंगे और देख लेंगे कैसा होता है ठीक है तो आपलोड थे पीडियाफ आप उसको एक बर अडर का जरूर देखियेगा कोई दिक्कत होती है तो मुझसे बात कर लेना ठीक है ओके बच्चा तो अपन क्लास आज कतम करते हैं यही पर ही